गैज किसी भी ब्रैंड की पहचान उसके लोगो से ही होता है फिर चाहे वो कोई बिजनेस, वेबसाइट या फिर सोसल नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म जैसे की इंस्टा, फेस्बुक, यूट्यूब ही क्यों ना हो लोगो ही एक ऐसा चीज होता है, जो लोगो की दिमाग में बच जाता है हमेसा याद रहता है आज मैं आपको अपने ब्रैंड बिजनेस या फिर यूट्यूब के लिए प्रोफेस्टनल 3D लोगो बनाना सिखाऊंगा लोगो बनाने के लिए यहाँ पे हम Pixel Lab application का यूज कर रहे है यह application आपको प्ले स्टोर से मिल जाएगा या फिर description बग चेक करना वहाँ पे आपको इसका link मिल जाएगा सो simply आपको से install करके open कर लेना है देन आपको कुछ इस तरीके का interface नजराएगा सो यहाँ पे new text का एक box दिखेगा सो यहाँ पे आपको double tap करके यहाँ से new text वाले text को हटा देना है और यहाँ पे आप जिस भी name से logo बनाना चाहते है suppose आपके brand का जो भी name है उसका initial letter हमें यूज करना है जिसके आज जो हमने logo बनाया है वो Amit creation के name से बनाया है सो यहाँ पे A और C को हमने use किया है सो यहाँ पे हम A और C type कर लेते हैं यहाँ done पे click करके ok पे click कर देना है इसके बाद guys हमें इसको थोड़ा सा बड़ा करके इसके font को change करना है सो font को change करने के लिए simply आपको यहाँ A वाले section पे click करना है और यहाँ scroll करके नीचे आना है यहाँ पे आपको A B font का option मिलेगा इस पे click करना है अबकर जैसे आप A B font पे click करेंगे यहाँ पे बहुत सरे आपको font नजराएंगे बट आज जो हमने font यूज किया है वो यहाँ my font के section में मिलेगा यहाँ पे my font के section में आपको scroll करके नीचे आना है सो आज जो हम font यूज कर रहे हैं इसका नाम है target ledger regular यहाँ से मैं इसे select कर लेता हूँ यह font जो मैं यूज कर रहा हूँ इसका link आपको description में मिल जागा font बाहर से ही आपको download करना पड़ेगा सो description से download करके आप यहाँ पे folder पे click करके add कर सकते हैं इनकेस अगर font को add करने में कोई problem आए तो इसके मैं वीडियो बनाया हूँ कि कैसे आप font को बाहर से download करके pixel lab में add कर सकते हैं वो वीडियो जाके देख लेना इजली आप add कर पाओगे यहाँ पे font select करने के बाद simply आपको ok पे click कर देना है देन आपको इसे थोड़ा सा बढ़ा करके यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमारा font है कितना cool नजरा रहा है यहाँ पे जो हमने दो letter side किये A and C यह आपस में बहुत ही close है तो हमें इनके बीच में थोड़ा सा space create करना है इसके लिए simply आपको इसी A वाले section में यहाँ scroller के नीचे आना है और यहाँ पे आपको spacing का option मिलेगा इस पे click करके यहाँ से आपको spacing को थोड़ा सा बढ़ा लेना है around 14-15 तक कर लेना है कुछ इस तरीके से देन आपको यहाँ right पे click कर देना है सो कुछ इस तरीके से इन दोनों के बीच में spacing create करने के बाद हमें यहाँ पे इनके color को change करना है जैसे कि यहाँ पे A और C है तो A को हमें black color में करना है और C को white ही रहने देना है सो इसके लिए simply आपको इसी A वाले section में ऊपर यहाँ color का option मिलेगा इस पे click करना है और यहाँ से आपको सिर्फ ए वाले section को यहाँ नीचे select करने का option आएगा सो इस यहाँ से इस के color को black कर लेना है like this then आपको यहाँ राइट पे click कर देना है सो इतना करने के बाद यहाँ पे हमें इसे side में यहाँ कर लेना है और पतला करने के बाद हमें इसके color को black करना है यहां आएंगे हम और यहां पर आपको color का option मिल जाएगा यहां से black कर लेते हैं देना आपको यहां right पर click कर देना है फिर आपको इसे उपर के तरफ लाना है यह जो हमने text add किया था और यह आप देख सकते हैं जो हमारा text है वो पीछे के तरफ है तो हम क्या करेंगे यहां इसी यह वाले section में two front का option मिलेगे इस पर click करके इसे front side में कर लेंगे अब यहां पर हम थोड़ा सा adjust करेंगे अपने इस black color वाले section को कुछ इस तरीके से हमें कर लेना है like this सो कुछ इस तरीके से करने के बाद जो हमने text और पीछे जो background add की या black color का rectangular इन दोनों को आपस में merge करना है सो इसके लिए simply आपको यहां layer पर click करना है देना आपको यहां click करके यहां से इन दोनों बक्स को check mark करना है सो इसके लिए simply आपको इस hexagonal section पर click करके scroll करके नीचे आना है और यहां पर आपको erase color का option में लेगा इस पर click करके यहां से इसे enable कर देना है जैसे आप enable करेंगे आप यहां पर देख सकते हैं जो हमारा C है वो remove हो चुका है white वाला color उसका देना आपको यहां right पर click कर देना है इसके बाद guys हमें इसको छोटा करके थोड़ा सा side में यहां कर लेना है फिर आपको यहां plus वाला icon पर click करके यहां shapes पर click करना है जैसे आप shapes पर click करेंगे यहां पर square box add हो जाएगा बट यहां पर click करके आपको यहां से circle select करना है जैना आपको इसे थोड़ा सा बड़ा कर लेना है like this इसके बाद हमें इसके color को black करना है so color को black करने के लिए simply आपको यहां scroll करके नीचे आना है और यहां पर आपको color का option मिलेगा यहां से black select करके right पर click कर देना है इसके बाद आपको फिर से यहां पर plus वाल icon पर click करके shapes पर click करना है इस बाद आपको जैसे shapes पर click करेंगे square box add होगा तो इसे हमें rectangle के form में कुछ इस तरीके से पतला कर लेना है और पतला करने के बाद हमें जो circle add किया इसके बीच ओ बीच कुछ इस तरीके से place कर देना है then place करने के बाद आपको यहां right पर click करना है फिर हमें इन दोनों को आपस में merge करना है जो circle और जो rectangle अभी-भी हमने add किया इन दोनों को आपस में merge करना है इसके लिए simply आपको यहां layer पर click करके यहां click करना है और यहां से सिर्फ इन दोनों को check mark करने के बाद यहां click करके यहां ok पर click कर देना है अब जैसे हैं आप ok पर click करेंगे आप यहां पर देख सकते हैं सिर्फ यही दो जो है आपस में merge हो गए है सो हमें क्या करना है यहां से भी white color वाले section को remove करना है सो इसके लिए simply आपको यहां erase color का option मिलेगा इसी hexagonal section में इस पर click करके यहां से आपको इसे enable कर देना है जैसे हैं आप enable करेंगे यहां से आप देख सकते हैं यह color जो है वो remove हो जुका है देन आपको यहां right पर click कर देना है सुगाज कुछ इस तरीके से करने के बाद अब हमें क्या करना है जो हमने AC यहां पर बनाया था design इसको यहां बीचो बीच place करना है अगर यह थोड़ा बड़ा हो तो आपको यहां से adjust कर लेना है यह राइट पर click करना है फिर आपको इसको थोड़ा सा पतला और चोटा करने के बाद इसके ऊपर यहां पर place कर देना है कुछ इस तरीके से आपको adjust करना है और इसके just ऊपर आपको like this place कर देना है प्लेस करने के बाद simply आपको क्या करना है फिर से आपको यहाँ प्लस वाल आइकन पर क्लिक करके सेप्स पर क्लिक करना है इस बार फिर से यहाँ पर जब भी आप सेप्स पर क्लिक करेंगे यहाँ पर एक स्कॉयर बॉक्स एड होगा बट आपको यहां पे क्लिक करके यहां से star ले लेना है और यहां से star का color जो है हमें black कर लेना है तो black कर लेते हैं फिर इसे छोटा करके हम इस triangle के बीचों बीच प्लेस करेंगे like this so triangle के बीचों बीच कुछ इस तरीके से star को प्लेस करने के बाद simply आपको यहां right पे क्लिक कर देना है अब guys आपको यहां plus वाल आइकन पे क्लिक करना है जैना आपको यहां text पे क्लिक करना है जैसे आप text पे क्लिक करेंगे यहां पे new text का box add हो जाएगा तो यहां पे इसे drag करके लाके इस पे double tap करना है और यहाँ पर आपको अपने channel का या फिर जो भी brand का full name है वो type कर लेना है जैसे कि मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ Amit creation Amit creation यानि कि अपना brand का full name लिखने के बाद यहाँ आपको done पर click करना है फिर हमें यहाँ लाना इसको drag करके थोड़ा सा बड़ा करना है और जो हमने font add किया है इसको थोड़ा सा bold करना है यह जो है पतला है तो हमें क्या करना है इसी A वाले section में आपको नीची आना है इस A वाले section में और आपको यहाँ पर B style का option मिलेगा इस पर क्लिक करकी यहां से इससे बोल्ड कर लेना है जैना आपको यहां right पर क्लिक कर देना है फिर हमें इसे थोड़ा सा और बढ़ा कर लेना है अपने name को और इसके जास नीचे कुछ इसस तरीके से प्लेस कर देना है इतना करने के बाद हमें क्या करना है यहां फिर से आपको प्लस वाल आइकन पर क्लिक करना है यहां पर स्कॉयर बॉक्स आड होगा तो इस पर क्लिक करके यहां से आपको सर्कल सेलेक करना है यहां आपको इसकी ओपसेटी को यहां से जीरो कर लेनी है फिर आपको यहां से स्ट उसके आउटर साइड पर कुछ इस तरीके का यह रिंग प्लेस कर देना है सही से आपको एक्यूरेसी के साथ करना है कुछ इस तरीके से प्लेस करने के बाद सिंप्ली आपको यहां राइट पर क्लिक कर देना है से और यह सभी आपस में मर्ज हो जाएंगे मर्ज करने के बाद यहां पे आप देख सकते हैं अब हम यहां से जो भी वाइट पॉर्शन है इस लोगों के अंदर का जैसे की ट्रेंगल उपर वाला और नीचे जो हमने नेम एड किया है इनको रिमूव करना है इसके लिए सिंप आपको फिर से आप प्लस वाल आइकन पर क्लिक करना है सेफ पर क्लिक करना है जैसे ही आप यहां पर स्क्वाइर बॉक्स हैड होगा इसको इस तरीके से छोटा कर लेना है बिल्कुल छोटा फिर यहां राइट पर क्लिक करके यहां पर आपको इसी एक्जोगनल सेक्शन में क्योंकि आज जो हमने लोगों बनाया है वो silver color में है इसके लिए simply आपको यहां इसी hexagonal section में आना है और नीचे आपको texture का option मिलेगा इस पर क्लिक करना है देन आपको यहां image पर क्लिक करके जैसे आप image पर क्लिक करेंगे आप अपनी device की गैल्डी में चले आएंगे जैसे आप right पर क्लिक करेंगे आप यहां पर देख सकते हैं जो हमारा silver texture है वो convert हो चुका है हमारे logo में silver texture एड़ हो चुका है यहां आपको यहां right पर क्लिक कर देना है इतना करने के बाद आपको यहां से छोटा करना है इसको कुछ इस तरीके से फिर हमें क्या करना है इसके पीछे shadow create करना है क्योंकि लोगों जो है लोगों को पीछे shadow create करेंगे तो 3D लगने लएगा इसके लिए आपको इसे एक्जोनल सेक्षन में नीची आना है और यहां पर आपको shadow का option में लेगा इस पर क्लिक करके यहां से इनेबल कर देना है जैसे आप इनेबल करेंगे आप देख सकते हैं इसके पीछे shadow create हो गया है जो की काफी इसे मतलब मस्त बना रहा है यहां से जब shadow create करेंगे तो यहां पर कुछ parameters है जो आपको set करना पड़ेगा जिसे की blur radius को आपको कम कर लेना है around 6-7 कर लेना है और यहां से X offset को आपको थोड़ा सा बढ़ाना है like this और Y offset को भी बढ़ा लेना है आपको ठीक है जैसे आप X और Y को बढ़ाएंगे यह काफी 3D लगने लगने लएगा यहां से आप चाहें तो इसकी opacity को भी बढ़ा सकते हैं ताकि यह थोड़ा और अच्छा लगे कुछ इस तरीकि से करने के जैसे कि पाध है आपको यहां रइट करना है फिर आमें इसकी जो background को है वो change करना है स्धी करने के लिए simply आपको यह कहां क्लिक करना है दो आपको यहां पर फॉम गैल्री का option मिलेगा इस क्लिक करके यहां से जो आज हमने background यीज किया है वन भी आ आपको यहां राइट पर क्लिक कर देना है, जब आप देख पा रहे हैं, यहां पर हमारे बैग्राउंड चेंज हो चुका है, बैग्राउंड चेंज करने के बाद, यहां पर अगर आप लोगो बना रहे हैं, किसी प्रोफाइल पिक्चर के लिए चाहिए वो फेस्बूक इंस पर क्लिक करके और यहां से आपको प्रोफाइल पिक्चर सेलेक कर लेना है, जिन आपको यहां उक्क कर देना है, अब गाईज, यह इसकुायर सेप में हमारे लोगों को एडिजस्ट करना है, यहां बीच ओए बीच बीच से शूइब करने के लिए, इसे से करने के रिए यह जोब कि आप भी अपने ब्रैंड बिजनेस से आफिर किसी भी social networking platform के लिए लोगों बनाना सिख गया हैं वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करें चलिए मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में तिल देंग, बगबाए